दोस्तों लाइफ में कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें कोई इंसान या कोई चीज ना पसंद नहीं होती, हमें उसे कोई दुश्मनी नहीं होती, बस हमें उसे पसंद नहीं करते, हम बहुत अच्छी नहीं लगती, दूर रहते हैं। ये चीज टेक्नोलॉजी की दुनिया में भी और कंपनीज में भी होती है। और मैं बात करने वाला हूं apple कंपनी और facebook के बारे में। क्यों ये एक दूसरे को कुछ खास पसंद नहीं करते हैं, इसकी वजह तो है और उस वजह के बारे में मैं बात करने वाला हूं। tim cook और मार्क भैया के बीच में क्या चल रहा है? खैर इनकी कोई व्यक्तिगत लड़ाई नहीं है, ये कंपनियों के मसले हैं। हो सकता है ये पार्टी में एक साथ बैठकर चिल कर रहे हो, बट कंपनियों का हिसाब जो है मैं, मैं आपको बताने वाला हूं। अभी mark zuckerberg ने एक फोटो शेयर की है जिसमें वो कह रहे हैं कि, कहने की कोशिश कर रहे हैं, मॉक कर रहे हैं imessage को कि imessage इतना सेफ एंड सिक्योर नहीं है। ये चीज वो डायरेक्टली तो नहीं कह रहे हैं, लेकिन इमेज जो कहती है वो चैट बबल imessage वाले, एंड जो थर्ड बबल है वो whatsapp का रीड वाला मैसेज है, प्राइवेट वाला। सो that means उनका कहने का मतलब है कि whatsapp ज्यादा प्राइवेट है imessage से। इस चीज को जानेंगे और इन कंपनियों के दो मसले जो भी चल रहे हैं उनके बारे में जानेंगे। सबसे पहले imessage, जिन लोगों को नहीं पता, मैसेजिंग सर्विस है apple की, जिससे आप मैसेज कर सकते हो, apple के डिवाइसेस में आराम से कर सकते हो, ठीक है। और यहां पर whatsapp है जो कि एंड टू एंड इंक्रिप्शन देता है। अब mark zuckerberg का यह कहना है कि जो एंड टू एंड इंक्रिप्शन है वो उनके चैट में है, ग्रुप चैट में है, और इवन बैकअप जो है चैट का उसमें भी एंड टू एंड इंक्रिप्शन है। सो that means बहुत सिक्योर है, या तो पढ़ने वाला मतलब भेजने वाला पढ़ सकता है, रिसीव करने वाला, और कोई कंपनी वगैरह बीच में कोई भी उसमें दखल नहीं दे सकता, पढ़ नहीं सकता। जबकि ये चीज आपको imessage में नहीं मिलती अकॉर्डिंग टू mark zuckerberg. कहने का तो उनका यही है कि भाई बैकअप, बैकअप वगैरह में इंक्रिप्शन नहीं है या जो भी चीज है। और imessage में कभी-कभी ये भी इशू आता है कि चैट कहीं चली जाती है, ग्रुप चैट, और किसी ने मैसेज पढ़ लिया नहीं पढ़ लिया वो भी कई बार नहीं पता चलता ठीक से, वाईफाई का इंतजार करो या वो करो। अब बहुत सारी इश्यूज उसमें हैं जो कि whatsapp में नहीं है। तो क्या है मैं बताता हूं। imessage में इतने बड़े अपडेट्स हमें देखने को नहीं मिलते, लेकिन whatsapp की बात करें, आप मेरे चैनल को पीछे उठा के देख लो, आए दिन नया अपडेट है whatsapp पे। whatsapp की टीम कॉन्स्टेंटली काम कर रही है उसको एक बेटर मैसेजिंग सर्विस बनाने के लिए और जितने भी बग्स हैं उनको हटाने के लिए। ये चीज हमें imessage में देखने को नहीं मिलती। जो भी सॉफ्टवेयर कम्युनिटी होती है ना, वो उसी सॉफ्टवेयर पर ज्यादा ट्रस्ट करती है जिसपे बहुत बड़े-बड़े डेवलपर बहुत वक्त से काम कर रहे हो और उस पे जो वर्क है वो बहुत पहले से कॉन्स्टेंटली हो रहा हो, तभी वो इंप्रूव होता है। जैसे बोलते हैं ना यार ये जो सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट है तो बहुत अच्छा है, इसमें एक सौ बीस डेवलपर्स काम कर रहे हैं, सॉफ्टवेयर प्रोग्रामर या जो काम कर रहे हैं वो आराम से इतने सालों से, तो that means अच्छी चीज़ है। imessage बन गया है लेकिन इतने अपडेट नहीं है, तो उससे थोड़ा सा वो इतना दूर रहते हैं, वो थोड़ा आउटडेटेड टाइप का लगता है। अब वो इसीलिए भी आउटडेटेड रहता है कि भाई ये जो पूरी एक स्टैंडअलोन पूरी मैसेजिंग कंपनी है, एक पूरा सेक्शन है, imessage कोई इतना बड़ा वो नहीं है और उस पर ज्यादा कोई ध्यान देता भी नहीं है। इन लोगों को नए फोन लॉन्च करने से फुर्सत नहीं है, ये सब पे वो क्या ध्यान देंगे। हालांकि apple का बहुत क्लोज्ड एनवायरनमेंट होता है स्टिल।
ठीक है, ये चीज है, ये मसला चल रहा है। तो हाँ, whatsapp एक बेटर मैसेजिंग सर्विस हो सकती है। खुद google ने भी ये कहा है कि जो apple का imessage है वो आरसीएस को अडेप्ट, अडेप्ट क्यों नहीं करता, रिच कम्युनिकेशन सर्विस जिसे कहते हैं, जिससे एंड्रॉयड और iOS में मैसेजिंग करना आपस में बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। google भी इस चीज़ पे, अ, apple को मॉक कर चुका है। अब facebook को भी tim cook ने इनडायरेक्टली एक चीज़ कही थी जो मैं आपको बोलना चाहता हूं कि बिल्कुल भी उस चक्कर में ना पड़े। बहुत सारे ऐसी सोशल मीडिया वेबसाइट्स हैं जो एल्गोरिदम से लोगों के दिमाग को भटकाती है और उनके दिमाग में एल्गोरिदम खेल रहा होता है। एल्गोरिदम कहाँ है हम सब जानते हैं, facebook पर है। बस वो बात है कि वो डायरेक्टली नहीं कह सकते, हम समझ जाते हैं। एल्गोरिदम मतलब ऐसी कोई भी मैकेनिज्म, ऐसा कोई भी सिस्टम कोड जो कि facebook पर वही न्यूज़ फीड दिखाता है जो लोग ज़्यादा देखना चाहते हैं, या तो वो ऐसी चीज़ें दिखाता है जिससे आप ज़्यादातर देखें, उसे लंबे ड्यूरेशन के लिए देखें, ज़्यादा एड्स देखें, and at the end of the day Facebook ज़्यादा रेवेन्यू कमा पाए। कई आरोप facebook पर यह भी लगे हैं कि वो पॉलिटिकल एजेंडाज को भी पावर करता है। बहुत सारे स्कैंडल भी हुए हैं, I understand, पर ये चीज को अगर ऐसे बोलना तो किसी चीज को मॉक करना मतलब है, तेरा क्या रे यार। इस एक, एक और वजह मैं आपको बताना चाहता हूं। जब apple ने, अ, नई अपनी सर्विसेज और पॉलिसीज निकाली, उसके तहत कोई भी एप्लीकेशन जब यूजर के डेटा को एक्सेस करेगी तो उससे पूछेगी कि ये आपका ये ये डेटा कलेक्ट करेंगी। स्टैटिकल, स्टैटिस्टिक्स बेसिस पर कोई डेटा भी कलेक्ट करेगी तो भी वो इन्फॉर्म करेगी। और इससे क्या हुआ, apple के iphone में जब आप facebook डालने लगे तो वो पूछने लगा कि हाँ facebook ऐप ये ये डेटा कलेक्ट करेगी। ये जानकारी एंड्रॉयड पर नहीं पूछी जाती थी। सो इस चीज को लेकर भी facebook बहुत गुस्सा हो गया था, क्योंकि facebook मानो ना मानो डेटा कलेक्ट करता है, मार्क भैया करते हैं, ये सही बात है। और वो डेटा इतना हार्मफुल नहीं होता, बट फिर भी डेटा तो डेटा ही होता है। जो चीज़ एंड्रॉयड के लोगों को पता भी नहीं थी, अब iphone वाले लोगों को पता चलने लगी। इस चीज़ से भी मार्क भैया थोड़ा सा दुखी थे, इसलिए मार्क भैया ने अच्छे से apple की ले ली क्लास। <laughs> ठीक है, तो यही बात है, आप उसे पसंद नहीं करते। मैं आपको बता दूं, mark zuckerberg और elon musk के भी कोई अच्छे रिश्ते नहीं है। इसके बारे में अगर आप जानना चाहते हो इनसाइडर स्टोरी तो मैं आपको बताऊंगा क्यों ये इवेंट में एक दूसरे से खफा रहते हैं। ऐसे ही नहीं रहते हैं, बहुत बड़ी बड़ी वजहें हैं, बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें हैं जो हम आपस में दोस्त यार बैठते हैं, जो टेक्नोलॉजी के टेक्निकल लोग हैं, तो हम यही बातें करते हैं। तो मैंने सोचा ये बातें जब हम आपस में करते हैं यूट्यूबर लोग बैठ के tech के, तो ये बात तो आपके साथ भी होनी चाहिए। और हम बहुत हंसते हैं इन पे, हंसते हैं इन द सेंस इन चीज़ों पे, लोगों पे नहीं हंसते, और बहुत नेगेटिवली नहीं हंसते, मजे में हंसते हैं कि ये दुनिया में क्या चल रहा है। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल HACKING में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज के तीन इथिकल HACKING कोर्सेज हैं जो आसान भाषा में आपको इथिकल HACKING सिखा देंगे। ठीक है, ऐसी और जानकारियां और गॉसिप्स आप चटपटी tech के बारे में जानना चाहते हैं ना, तो मुझे कमेंट में बता देना, मैं बनाऊंगा इसके ऊपर और वीडियो और आपको कहानियां बताऊंगा मस्ती वाली। <laughs> हाँ ठीक है, मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.